पाँच जमा पाँच जमा पाँच जमा पाँच जमा पाँच जमा पाँच जमा पाँच को गुणा की क्रिया के रूप में लिखिए। इसे हमें तीन अलग अलग तरीकों से लिखना है। आइए इसे गुणा की क्रिया के रूप में लिखें। तो हमने यहाँ पाँच को कितनी बार जोड़ा है? ये है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। आप कहेंगे कि मैंने यहाँ पाँच को सात बार जोड़ा है। दूसरे शब्दों में आप कह सकते हैं कि ये सात बार पाँच है। चलिए लिखते हैं सात बार पाँच। आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं सात बार पाँच, सात बार पाँच। या हम ऐसे लिख सकते हैं पाँच सात बार। मैं इसे गणित की भाषा में नहीं लिख रहा हूँ। अगर मैं कोई भी चीज़ सात की गिनती में देखूं तो आ, मिसाल के तौर पर सात सेब, तो हम कह सकते हैं सात सेब या सेब सात, जो कुछ भी हो। सही मायनों में देखा जाए तो हम यहाँ इन दोनों को जोड़ रहे हैं और हम देख सकते हैं कि ये क्या है और क्यों नहीं। लेकिन जब इसे गणित की भाषा में लिखा जाएगा तब हम कहेंगे सात गुणा पाँच। आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं सात गुणा पाँच, और हर बार इसका अर्थ सात गुणा पाँच या पाँच गुणा सात ही रहेगा। आप इसका क्रम भी बदल सकते हैं, मगर इसके बाद भी इसका मान नहीं बदलेगा। आप इसे पाँच गुणा सात भी लिख सकते हैं। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि सात का पाँच गुणा या पाँच का सात गुणा। मैं आप लोगों को इसमें उलझाना नहीं चाहता हूं। मैं सिर्फ ये दिखाना चाहता हूं कि ये एक ही बात है, चाहे आप इसे कोष्टक में लिखें तब भी इन सब का मतलब एक ही है, यानी कि सात गुणा पाँच या फिर पाँच गुणा सात, पाँच गुणा सात, इन सब का मतलब एक ही है। अब जब हम इतना समझ ही चुके हैं तो अब हम सवाल के उत्तर की ओर चलते हैं। अब जरा पाँच जमा पाँच सात बार गिने। पाँच और पाँच हुए दस, दस और पाँच हुए पंद्रह, पंद्रह और पाँच हुए बीस, बीस और पाँच हुए पच्चीस, पच्चीस और पाँच हुए तीस, तीस और पाँच बराबर पैंतीस। तो पाँच गुणा सात किसी भी तरह से लिखा जाए ये पैंतीस के बराबर होगा। ये होगा पैंतीस के बराबर, ये भी होगा पैंतीस के बराबर और ये भी पैंतीस। और अगर इसे अलग तरह से देखा जाए, जो कि आप पे निर्भर करेगा, तो ये भी एक ही चीज होगी। अब जरा सात जमा सात को पांच बार गिने, यानी कि सात को पांच बार गिनना है तो वो कुछ इस तरह से दिखेगा, सात जमा सात जमा सात जमा सात जमा सात। तो हमने सात को पांच बार जोड़ा या फिर पांच को सात बार जोड़ा, वो पैंतीस के बराबर होगा। तो सात गुणा पाँच या पाँच गुणा सात, जो कि एक ही बात है, किसी भी तरह से होगा पैंतीस।